हेलो व्यूअर्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel learning for success में। और आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ I B P S ten P O की रिक्रूटमेंट के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ शेयर करने वाली हूँ। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही ऐसी बहुत सारी अपडेट्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो उन सभी कैंडिडेट्स के लिए इम्पोर्टेंट है जिन्होंने पीओ का फॉर्म फिल किया है इस ईयर का और जो कि अभी पीओ का फॉर्म फिल करने की सोच रहे हैं, तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखें। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आईबीपीएस ने पीओ की रिक्रूटमेंट का नोटिफिकेशन अगस्त में निकाला था और 26 अगस्त लास्ट तक इसके फॉर्म जो है वो फिल किए गए थे और उसके बाद पीओ के प्रीलिम्स के एग्ज़ाम जो थे वो भी अक्टूबर में हो चुके हैं। लेकिन अब आईबीपीएस ने आईबीपीएस पीओ का जो नोटिफिकेशन है, जो एप्लीकेशन विंडो है वो फिर से रीओपन कर दी है और जो कैंडिडेट्स उस समय फॉर्म फिल नहीं कर पाए थे वो अब फॉर्म फिल कर सकते हैं। ये उन कैंडिडेट्स के लिए किया गया है जो इस साल के पास आउट है, यानी कि जो 2020 में जिनकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हुई है उनके लिए ये विंडो जो है वो वापस से रीओपन की गई है। तो जब ये इस I B P S P O ten का जो नोटिफिकेशन अगस्त में आया था उसमें जो वैकेंसीज़ थी वो वैकेंसीज़ 1400 प्लस थी, लेकिन अब आईबीपीएस ने इन वैकेंसीज़ को बढ़ा दिया है क्योंकि उस वक्त तक कुछ बैंक्स ने अपनी जो वैकेंसीज़ थी वो रिपोर्ट नहीं की थी, तो इसलिए वैकेंसीज़ जो थी वो कम थी, वो सिर्फ 1400 प्लस थी। लेकिन अब आईबीपीएस ने जब विंडो ओपन की है एप्लीकेशन फॉर्म की फिर से, तो उस समय कुछ और बैंक्स ने अपनी वैकेंसीज़ रिपोर्ट की हैं, तो जिस वजह से वैकेंसीज़ जो है वो इंक्रीज़ हो गई हैं। तो चलिए देखते हैं कि अब वैकेंसीज़ जो है वो इंक्रीज़ होकर कितनी हो गई हैं। तो पहले जो था कि केनरा बैंक ने अपनी वैकेंसीज़ जो थी वो रिपोर्ट नहीं की थी, लेकिन अब केनरा बैंक ने अपनी वैकेंसीज़ रिपोर्ट की है जो कि है 2100। इस वजह से जो अब आपकी जो टोटल वैकेंसीज़ है वो इंक्रीज़ होकर हो चुकी है थर्टी फाइव हंड्रेड सेवनटीन, यानी कि 3517, जो कि 2100 बढ़ चुकी है। और अभी भी इंडियन बैंक और साथ ही पंजाब नेशनल बैंक का अपनी वैकेंसीज़ रिपोर्ट करना बाकी है, यानी कि फ्यूचर में ये वैकेंसीज़ जो है वो फोर थाउजेंड प्लस भी हो सकती है। तो जो कैंडिडेट्स अभी तक फॉर्म फिल नहीं कर पाए थे या लास्ट टाइम IBPS PO 10 का फॉर्म फिल नहीं कर पाए थे, वो अब फॉर्म को फिर से फिल कर सकते हैं। 28 से यानी कि 28 से इसकी एप्लीकेशन विंडो फिर से रीओपन कर दी जाएगी और 11 नवंबर तक इसको यानी कि IBPS PO के फॉर्म को जो है वो फिर से फिल किया जा सकता है। तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट्स हैं वो अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं 28 अक्टूबर से लेकर 11 नवंबर तक। सो, ये थी वो important information IBPS PO 10 से रिलेटेड जो मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहती थी। अगर आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही ऐसी बहुत सारी अपडेट्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। And thanks for watching.